दोस्तों जैसे कि हम सभी जानते हैं कि जंगल का राजा सेर है और इसे कोई नहीं हरा सकता है पर ये बात जानका आपको बहुत दुख होगा कि सेर ही ऐसा जनवर है जिसको हर जनवर हरा सकता है ये सिर्प कहने की बातें रह गई है कि सेर ही जंगल का राजा है तो आज हम आप से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमें चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कर सकते हैं और वीडियो पसांद आया तो लाइक और सेर करें ताकि हर किसी के पास यह जनकारी पहुच सके दर्याई घोरा यह जनवर सेर और यहां तक कि सेरों के समू से भी असानी से अपनी रक्षा कर सकता है दर्याई घोरे के दात बहुत ही नुकीले होते हैं जो एक सेर के एक वन से कुचल सकते हैं वो काफी अकरामक होते हैं दर्याई घोरे बहुत ही मजबूत हैं और सेर इन पर लेकिन उनको भी पता है कि अगर इनका दिमाग हिल गया तो सेर की भी हिल लएगी , इसके एलाब वो सेरों के तुल्म में बहुत ज़्यादा भारी होते हैं इसलिए सेरु इन पर हमला करने से बचे रहते हैं मगरमच पानी वाले इलाके में सेर के करीब आने पर मगमच सेरों को मार सकता है पानी में मगमच से कोई नहीं जी सकता इसके मजबूत दात सेर को कूचल सकते हैं अगर मगमच सेर को कातने में सक्षम है तो मगमच हमेशा जितता है यह जान डूबना जाए हाथी ये जमीन पर सबसे मजबूत और सबसे भारी जीव है इन दिगुजों का वजन 8 तंग भी हो सकता है एक हाथी इतना बड़ा और मजबूत होता है कि वो अकेले सेर का सामना कर सकता है एक हाथी को नीचे लाने के लिए सेरों का एक पूरा गर्व जुन भी होगा फिर भी वो संभावना नहीं है कि हाथी को नीचे जुका सके है हाथी की एक लाथ सेर के पेट पर परने पर सेर की उसी समय मौत हो सकती है इसलिए सेर भी उनसे दूरी बना कहीं रहते हैं और कभी भी इन पर हमला नहीं करते हैं आप अभी बदी बिल्यों में से और बाग उनमें से सबसे बरे हैं लेकिन से की तुलना में बाग बहुत बड़ा मजबुत और अधिक सक्रसाली है खास कर जब हम साइबरियन वागों की बात करें तो साइबरियन बाग दुनिया के सबसे बड़ी बिल्ली है इसकी औसत लंबाई तिन मीटर और इसके पूछ से लेके सर तक की लंबाई तिन एक मीटर मापी गई है व्यसक नर्ड साइबरियन बागों का वज़न सारी 300 किलोगराम तक हो सकता है इसके अलावा सेर इनका सिकार करने से भी डरते लेकिन बाग अकिले ही होते हैं लेकिन वाग असानी से से तो नीचे ला सकता है अगर वाग अकिला भी रहे तो वा बहुती सक्तिसाली प्रभाव उत्पन अटेक कर सकता है जो समवतों सेर को फार सकता है अगर वह सामने की लड़ाई में सेर के साथ हो तो सेर निशित रूप से हार जाएगा भैस आपने कई वीडियो में देखा होगा कि भैस कितनी तक्वादर होती है वह उन सेरों को चार्ज करने और उच्छालने में सक्षम होती है भैसों को अपने सदस्यों के लिए बहुत ही स्रक्षमत मना जाता है बिसे सुरूप से कम जो लोगों के लिए एक सेर एक भैस को हरा जानी का एक ही तरीका है उसके गले पर में जूटी से काट लिया जाए एक अकेले सेर के लिए भैस को हरना बहुत ही मुश्किल होता है कि सिल्बर बैक गोडिला सिल्बर बैक गोडिला एक सेर के बड़े ही दावेदार होते हैं यह जानवर सारे 5-6 फित लंबे और इनका व 1000 पाउंड तक उठा सकते हैं लगवक 990 पाउंड के बल से किसी को फेक सकते हैं गोडिला सेर के इतला में अधिक सक्ती साली और भ्यारक ताकत वार 113 दुष्मन है इसलिए सेर भी इंसे ड़ने से दस बर सोचते हैं जिराफ किसी वी दीसा में कई तरह के लात मार सकता है उस इंच खूल के साथ भड़े होते हैं इनकी दो सो पाउंट प्रती वर की इंच का बल उत्पन करती है इसकी लाद से हडिया तक तूट सकती है और आमने सामनी के लराई में इससे भी बद्दर हो सकती है सेर जिराफ से कोई मेल नहीं कर सकता है क्योंकि इन दोनों में कंप्रेशन करना ही बहुत पेकार है एक जिराफ इतना लंबा होता है कि सेर कभी भी उसकी गड़े तक नहीं पहुच पाता है एक जिराफ को नीचे गिराने में उसका पूरा का पूरा जोनी भी अगर सामने आ ज करते हैं इसलिए सेर कभी इनकी छोटे बच्चों पर हमला करते हैं तो दोस्तों यह थे कुछ ऐसे जनवर जो की सेर को आसानी जहरा सकते हैं और इसे लड़ने के बारे में सेर कभी सोच भी ने सकता है अगर सेर अनुभवी हो तो कभी इन जनवर से भीड़ने के कोशिस नहीं करेगा तो उम्हीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें और दोस्तों को सेर करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाए बाए